hello students, फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास class Of pawan में। तो B.Sc 1st year inorganic chemistry का ये जो क्वेश्चन है, इस पर इतना सारा कमेंट आया है कि मैं बहुतों को रिप्लाई भी नहीं दे पाया हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो ये पहले छूटा हुआ था, इसके आंसर में बहुत कुछ डाउट था, ठीक है। तो अभी फाइनली इसका आंसर बन गया है और वो क्वेश्चन है आपका, संकरित कक्षक शुद्ध परमाणुवीय कक्षक की तुलना में अधिक स्थायी बंध बनाते हैं क्यों, NO3- आयन का उदाहरण देकर समझाइए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने कोशिश किया है इसके आंसर देने का और इसको थोड़ा एक्सप्लेन भी कर दूंगा, तो इसे आप नोट कर लीजिएगा। तो देखिए स्टार्ट करते हैं हमारा आंसर। तो सबसे पहले जानते हैं संकरित कक्षक क्या है, क्योंकि इसी का बात चलेगा मेन, है ना। ये स्थायी बंध बनाता है, क्यों बनाता है। तो यहाँ पे हमारा टॉपिक है किसी परमाणु के लगभग समान ऊर्जा व भिन्न आकृति के परमाणु कक्षक आपस में संयोग करके नए कक्षक बनाते हैं, जिनकी ऊर्जा और आकृति समान होती है, इन्हें संकरित कक्षक कहते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए ये जो घटना है वो संकरण कहलाती है, लेकिन अभी बात संकरित कक्षक का चल रहा है तो संकरण वाला जो पार्ट है हमने हटा दिया है। फिर इसके बाद देखिए क्यों ये स्थायी बंध बनाता है। तो जब किसी परमाणु के बाह्यतम कोश में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भिन्न भिन्न कक्षकों में उपस्थित हो, जिनकी ऊर्जाओं में अंतर होता है, तो समान ऊर्जा के कक्षक बनाने के लिए इन कक्षकों का संकरण होता है। संकरित कक्षकों का दिशात्मक गुण अधिक होने के कारण इनके मध्य अतिव्यापन अधिक होता है, अतः अपेक्षाकृत परमाणविक कक्षकों की तुलना में अधिक प्रबल बंध और स्थायी बंध ये बनाता है, ठीक है। क्या होता है, अलग-अलग कक्षकों में इलेक्ट्रॉन होता है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, जिनका ऊर्जा भी अलग-अलग रहेगा, क्योंकि अलग-अलग कक्षकों की जो ऊर्जा है वो अलग-अलग है, ठीक है। दिशात्मक गुण भी अधिक है, अतिव्यापन भी ज़्यादा हो रहा है, है ना। तो संकरित कक्षकों का जो बंध है वो प्रबल और स्थायी होना स्वाभाविक है, ठीक है। यहाँ तक नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद देखिए NO3- आयन की ज्यामिति को संकरित कक्षक के हिसाब से हमने बता दिया। तो सबसे पहले N का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा, कितना लोन पेयर होता है ये बताया, फिर तीनों ऑक्सीजन का हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख के यहाँ पे बता दिया। फिर जब संकरित कक्षक बनेगा तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए sp2 का संकरित कक्षक हमको दिखाई देगा। फिर यहाँ पे इसी की जो संरचना है हमने इस तरीके से इसको लिखा है, देखिए, और ये इसकी ज्यामिति है, ठीक है, इसको पूरा नोट कीजिएगा। और यहाँ पे मैं लास्ट में बता देता हूँ कि इसका, इसमें टोटल ना तीन सिग्मा बंध और एक पाई बंध होता है। तीन सिग्मा बंध मतलब sp2 संकरण। तो NO3 2- आयन में संकरण जो है sp2 होता है तथा ज्यामितीय त्रिकोणीय समतली पाया जाता है, ठीक है। एक एस कक्षक और दो पी कक्षक आपस में अतिव्यापन करके sp2 नए संकरित कक्षक का निर्माण करता है, ठीक है। और इसीलिए क्या होता है, ये प्रबल और स्थायी बंध बनाता है। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा, इसे अच्छे से नोट कर लीजिएगा। यही क्वेश्चन बचा था Inorganic chemistry पे। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। अभी अगर आप हमारे पहला वीडियो देख रहे हैं तो इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस अपलोड हैं, उन्हें भी जाके देखिए।
तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।